सबसे पहले तो आप एक पेन और कॉपी लेके बैठ जाइए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको LHB व्हील से जुड़े हुए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूं। अगर आप C&W से हैं, रेलवे के C&W department से हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। C&W में जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें लगभग ये सारे सवाल बिल्कुल आते हैं, इस बात को आप नोट कर लीजिए, इसलिए ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, सबसे पहले जो ये आप देख रहे हैं अभी स्क्रीन के ऊपर, ये एक LHB का व्हील है और ये कैसे पता चलता है, ये इस तरह से पता चल सकता है बड़ी आसानी से कि इस व्हील के अंदर एक्सल के ऊपर दो यहाँ पे आपको और छोटे छोटे डिस्क नज़र आ रहे हैं, जिन्हें हम ब्रेक डिस्क कहते हैं। इस डिस्क की वजह से आप ये आसानी से जान सकते हैं कि LHB व्हील है। तो अब इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं, चलिए हम वो देख लेते हैं। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट जो इसका पॉइंट है वो है Wheel Gauge. Wheel Gauge किसको कहते हैं और ये Wheel Gauge कितना होता है, तो देखिए सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि Wheel Gauge कहते किसको है। व्हील जो डिस्क होता है, इन दोनों डिस्क के इनर साइड, जो इनर साइड है, इसके बीच की दूरी को हम Wheel Gauge कहते हैं। अभी जो आप देख रहे हैं लकीर जो मैंने खींची है, ये जो डिस्टेंस है ये Wheel Gauge कहलाता है। और LHB में ये 1600 प्लस माइनस वन एम एम रखा गया है, यानी कि अगर आप किसी भी व्हील का अगर Wheel Gauge नापना चाहते हैं तो सबसे पहले उस व्हील को चार भाग में आप डिवाइड कर लीजिए, उस व्हील पे चार डॉट लगा लीजिए, फिर उन चारों पॉइंट पे आप Wheel Gauge को नापिए और हर पॉइंट पे 1600 प्लस माइनस वन आना चाहिए। अगर इसके अंदर ये रीडिंग आती है तो आपका व्हील ठीक है, और अगर इससे अंदर आपकी रीडिंग नहीं आती, इसके बाहर या इससे कम होती है, तो यानी कि आपका व्हील वो यूज़ में आप उसको नहीं ले सकते हैं। ठीक है, तो ये Wheel Gauge काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। LHB का Wheel Gauge 1600 प्लस माइनस वन होता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इस चीज़ को नोट कर लीजिए। अगर पेन कॉपी नहीं रखा है आपने तो पेन कॉपी ले लीजिए और इस चीज़ को नोट कर लीजिए। अगला देखते हैं व्हील का जो नया व्हील का जो डायमीटर होता है वो क्या होता है। अब डायमीटर किसको कहते हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे ये आपके सामने एक व्हील है, इसका जो ये गोला है, इस गोले को हम डायमीटर, इसका डायमीटर, ये पूरा व्हील डिस्क कहलाता है और इसी के डायमीटर की बात होती है। जब नया व्हील की बात होती है कि नया व्हील का साइज़ क्या है, तो इसी डायमीटर को नापा जाता है। और ये जो डायमीटर होता है नए व्हील में 915 mm होता है। ICF और LHB में दोनों इक्वल होते हैं, बराबर ही होते हैं, 915 mm। ये जब नया व्हील आता है कोई तो ये डाया 915 mm होता है। अब इसका कंडमिंग साइज यानी कि कितना ये घिस जाएगा, चक्का कितना छोटा हो जाएगा, तो हम इसको कंडम कर देंगे, यूज़ नहीं करेंगे, तो वो होता है 855 mm। अगर ये डाया घिस के 855 mm आ गया, नए में 915 mm होता है, अगर ये घिस के 855 mm आ गया तो इस व्हील का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, इसको हम गाड़ी में यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो कंडमिंग साइज़ की बात की जाए, अगर कंडमिंग साइज़ आपसे पूछा जाए LHB चक्के का कंडमिंग साइज़ क्या है, तो वो है 855 mm। अब बात करते हैं कि व्हील डिस्क ब्रेक, जो हमारा डिस्क, डिस्क व्हील होता है यानी कि ब्रेक डिस्क होता है, वो कितना होता है। एक LHB एक्सल पे, एक LHB coach के एक एक्सल पे कितने ब्रेक डिस्क होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो ब्रेक डिस्क होते हैं, एक ये ब्रेक डिस्क है यहाँ पे और एक ये ब्रेक डिस्क है, यानी कि एक चक्के के अंदर दो ब्रेक डिस्क होते हैं, एक एक्सल के ऊपर दो ब्रेक डिस्क होते हैं। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। इस ब्रेक डिस्क की जो बनावट होती है ना, ये दो तरफ से तो ठोस जैसे दिखते हैं, जैसे यहाँ से मैं साइड में दिखाऊं तो यहाँ से ठोस है और अगर मैं इसके दूसरी तरफ से दिखाऊंगा तो आपको यहाँ से भी ठोस दिखेगा, लेकिन ये सामने की तरफ से जालीदार होता है, इसमें जाली जाली जैसे बना हुआ होता है। अब ये जाली जाली क्यों बना होता है, इसकी बनावट ऐसी क्यों की गई है, बिल्कुल ठोस व्हील चक्के की तरह इसको क्यों नहीं किया गया है? तो इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो ये है कि ब्रेकिंग के दौरान जब ब्रेक पैड इस पर दोनों तरफ से चिपकते हैं और इसको दबाते हैं, ब्रेक लगाते हैं, तो उस दौरान यहाँ पर काफ़ी गर्मी पैदा होती है। तो उस गर्मी को सोखने के लिए यहाँ से हवा इसमें जाता है और हवा की वजह से ये ठंडा होता है, यानी कि गर्मी को कंट्रोल किया जाता है। अगर ये ज़्यादा हीट हो जाएगा तो ब्रेक पैड भी इसमें चिपक के रह सकते हैं या फिर दूसरी प्रॉब्लम आ सकती है, टूट सकता है, थर्मल क्रैक हो सकते हैं, बहुत सी और भी चीज़ें हो सकती हैं। तो इसको ठंडा करने के लिए इसमें जालीदार इसको बनाया गया है ताकि इसके बीच से हवा गुजर के इसको ठंडा कर सके। ब्रेकिंग के दौरान जो भी गर्मी पैदा हो वो इसके बीच से गुजरने वाली हवा की वजह से ये डिस्क ठंडा होता रहे, इसके लिए इसको इस तरह से इसका डिज़ाइन किया जाता है। और जिस चीज़ पे ये फिट है इसको हम एक्सल कहते हैं, यानी कि एक्सल के ऊपर ये ब्रेक डिस्क फिट होता है। और यहाँ पे अगर लेफ्ट साइड में देखें तो ये जर्नल कहलाता है, जिसके ऊपर यहाँ पे बेयरिंग फिट होता है। और LHB में जो बेयरिंग यूज़ होता है, LHB wheel के साथ जो बेयरिंग लगता है वो कार्ट्रिज टेपर्ड रोलर बेयरिंग होता है, जो कि दोनों एंड में यहाँ पे लगता है। और जिस चीज़ पे, जिस हिस्से पे बेयरिंग लगता है इसे जर्नल कहते हैं। हालांकि ये भी एक्सल का हिस्सा है लेकिन इस पार्ट को जर्नल कहते हैं। जैसे यहाँ पे अगर चक्के के बिल्कुल पास में देखें तो इसको हब कहा जाता है। यहाँ पे अभी जो ब्लू आप देख रहे हैं ये हब कहलाता है। तो इस तरह से ये पूरा एक व्हील हो गया। अब इसके बाद देखते हैं thickness of wheel flange. Flange की थिकनेस कितनी होती है। अब फ्लेंज किसको कहते हैं तो चलिए मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये व्हील है, ये टायर है जो बिल्कुल कि प्लेन सपाट दिखता है, हालांकि ये थोड़ा सा टेपर्ड होता है, ये वार्म प्रोफाइल होता है, लेकिन दिखने में बिल्कुल ये सीधा साधा दिखता है। और यहाँ पे जो इसके कॉर्नर पे लास्ट में जो है ये हिस्सा उठा हुआ रहता है, आप देखा, आपने देखा होगा ये हिस्सा निकला हुआ होता है जिसे कि हम फ्लेंज कहते हैं। तो इसकी थिकनेस कितनी होती है LHB coach में, जब नया जब व्हील आता है तो इसकी मैक्सिमम थिकनेस कितनी हो सकती है, तो ये होता है 29.4 mm, यानी कि LHB coach का जो ये व्हील फ्लेंज होता है इसकी थिकनेस 29.4 mm होती है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं ब्रेक डिस्क की थिकनेस के बारे में कि अगर जो ये हमारा ब्रेक डिस्क है इसकी थिकनेस यानी इसकी मोटाई कितनी होती है। ब्रेक डिस्क की मोटाई कितनी होती है, 110 mm। ब्रेक डिस्क की मोटाई 110 mm होती है। बहुत ध्यान से समझिएगा, ब्रेक डिस्क की जो मोटाई होती है वो 110 mm होती है और जो इसका घिसाव है वो 7 mm एक तरफ का, वो 7 mm तक एक तरफ हो सकता है, यानी ब्रेक डिस्क का एक एक तरफ का हिस्सा सात एम एम तक अगर घसता है उसके बाद हम इसको यूज़ नहीं करेंगे। सात एम एम तक घिसाव इसमें मान्य है, तो दोनों तरफ मिला के चौदह एम एम हो गया, यानी चौदह एम एम का घिसाव इसमें मान्य है। और इसकी पूरी थिकनेस होती है एक सौ दस एम एम। अब इसका डायमीटर, जो ये हमारा ये ब्रेक डिस्क है, इसका डायमीटर यानी इसकी जो गोलाई है, ये डायमीटर ये कितना होता है, तो ये गोलाई होती है 640 एम एम, यानी ब्रेक डिस्क की जो गोलाई होती है, जो डाया होता है, वो होता है 640 एम एम। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल जवाब है। आजकल सारे आप देख रहे होंगे, सब पूरा रेल आपको LHB में ही दिख रहा है, सारे सवाल जवाब, सारे एग्जाम जो भी एग्जाम होते हैं उनमें सारे सवाल जवाब इसी से जुड़े हुए आते हैं, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और व्हील तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, आपको पता है रेलवे पूरी पूरी रेल व्हील के ऊपर चलती है, तो व्हील काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये व्हील से जुड़े हुए काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल जवाब है और ये ऐसे कॉमन सवाल जवाब है जो लगभग हर पेपर में पूछे जाते हैं। अब इसके अलावा एक चीज़ और है, what is diameter of wheel axle of LHB coach. जो LHB coach का यानी जो इसका ये एक्सल है, इसका डायमीटर कितना होता है, तो इसका डायमीटर होता है 170 एम एम। LHB wheel के एक्सल का डायमीटर होता है 170 एम एम। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल जवाब है, अगर आप लोगों को नहीं पता था तो इस चीज़ को आप लोग नोट कर लीजिए। अगर आपको पता है तो फिर कोई बात नहीं, किसको किसको पता है किसको किसको नहीं पता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने अभी जितने पॉइंट बताए हैं इसमें से कितने पॉइंट आपको पता है कमेंट करके बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दीजिएगा, ताकि आपको ऐसे काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल जवाब और काफ़ी बढ़िया जानकारी ट्रेन से जुड़ी हुई आपको हमेशा मिलती रहेगी। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।